हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने बटर चिकन की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो खाने में बहुत मज़ेदार होता है। इसको आप मेरे बताए तरीके से स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका बटर चिकन रेस्टोरेंट के बटर चिकन से भी अच्छा बनेगा। बटर चिकन में दो स्टेप होते हैं, पहला चिकन को मैरिनेट करना और दूसरा उसकी ग्रेवी बनाना। तो सबसे पहले हम अपने चिकन को मैरिनेट करेंगे। ये मैंने आधा किलो चिकन लिया है, एक टेबल स्पून लाल मिर्च ली है, नमक आप टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। ये मैंने तीन टेबल स्पून दही लिया है, ये लहसुन और अदरक का पेस्ट लिया है और ये मैंने ऑयल लिया है, इससे हम इसको फ्राई करेंगे। अब सबसे पहले मैं अपने चिकन को मैरिनेट कर लेती हूँ। इसमें मैंने ये अपना दही डाल दिया है और ये लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये देखिए, इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया और इसको अब हम एक घंटे के लिए रख देंगे। ये मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिया है और इनको मैंने अच्छे से कट कर लिया है। और ये मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है, इनको भी इस तरीके से कट कर लिया है। और ये मैंने एक जावित्री का टुकड़ा लिया है और चार पांच हरी इलायची ली है। और ये मैंने कसूरी मेथी ली है एक टेबल स्पून और ये एक टेबल स्पून टमाटो केचप लिया है और ये एक टेबल स्पून मैंने गरम मसाला लिया है और ये लाल मिर्च पाउडर एक टेबल स्पून, वन टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट लिया है और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। ये दो बड़े चम्मच मैंने मलाई ली है, आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। और ये मैंने हरे धनिए की कुछ पत्तियां ली हैं। अब हम अपनी ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने गैस पे ये कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने दो टेबल स्पून ऑयल डाल लिया है और मैं थोड़ा सा इसमें बटर डालूंगी और इसको हल्का सा गर्म हो जाने पर इसमें मैं जावित्री और ये हरी इलायची डाल दूँगी और इसको हमें हल्का सा ही फ्राई करना है। ये अब अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसमें मैं अपनी प्याज डाल देती हूँ और प्याज को हमें दो मिनट तक भूनना है। प्याज का कलर चेंज नहीं होने देना है, बस हल्का हल्का सा इसको भूनना है। हल्की सी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी तो इसके बाद में हम इसमें अपने टमाटर डाल देते हैं और ये टमाटर को भी अच्छे से इसमें मिक्स करना है, थोड़ी देर इसको भूनना है। तो इसमें ये मैंने लहसुन का पेस्ट डाल दिया है और ये काजू भी इसमें डाल दिए हैं। अब इन इनको अच्छे से मिक्स कर देना है। अब ये हरे धनिए की पत्तियाँ भी मैं इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छे से चलाते रहिए। ये तली में लगना नहीं चाहिए, इसको इसी तरीके से चलाते रहिए। अब इसमें लाल मिर्च और नमक भी इसमें जाएगा और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए और इसको दो मिनट इसी तरीके से भूनना है। और इसमें अब मैं ये आधा कप पानी डाल दूँगी और पानी डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसको ढककर पाँच मिनट पका। और ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और मेरे टमाटर और प्याज अच्छे से पक चुके हैं। अब मैं यहाँ गैस ऑफ कर दूँगी और इसको ठंडा होने के लिए एक साइड को रख दूँगी। ये मैंने एक कढ़ाई रख ली है गैस पे और इसमें मैं दो टेबल स्पून ऑयल डालूँगी और जो मैंने अपना चिकन मैरिनेट करने के लिए रखा था अब हम उसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और वो चिकन मैंने इसमें कढ़ाई में डाल दिया है।
अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। इसमें पानी नहीं डालना है। इसमें जो हमने दही डाला है वो अपने आप पानी छोड़ता है। इसको अब हम ढककर 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अभी हमारी जो ग्रेवी है ये ठंडी हो चुकी है और अब हमें इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। अब हम इसको एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसका अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। तो ये मैंने इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल लिया है और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। और ये देखिए इसका फ़ाइन पेस्ट बनकर तैयार है। अभी हमारे चिकन को पकते हुए 10 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए उसने अपने आप पानी छोड़ दिया है। अभी हमें इसको जब तक पकाना है जब तक कि इसका पानी अच्छे से सूख ना जाए, तो इसको ढककर हमें 10 मिनट के लिए और पकाना है। और ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और हमारा चिकन अच्छे से गल चुका है और ये अच्छे से पक चुका है। अब ये मैंने गैस पे कढ़ाई रख ली है और इसमें मैं अपनी जो ग्रेवी मैंने बना के तैयार करी थी वो ग्रेवी मैं इसमें कढ़ाई में डाल दूँगी और जो चिकन हमने अपना फ्राई किया है वो चिकन भी इसमें अच्छे से डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देना है और इसको ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है इसी तरीके से। और ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला और अपनी कसूरी मेथी इसमें डाल देंगे। और ये हमने फ्रेश मलाई जो ली थी वो मलाई भी इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो मलाई की जगह क्रीम भी ले सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। अब ये देखिए मैं इसमें अपना टमाटर केचप भी डाल दूँगी और ये बटर भी मैंने इसमें डाल दिया है और इनको, इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है और इसको हम पाँच मिनट और पकाएंगे। इसको ढककर अभी हमें पाँच मिनट और पकाना है। और ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और मेरा चिकन पक चुका है। ये देखिए मेरा चिकन अच्छे से पक चुका है और हम, अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। अभी देखिए मेरा बटर चिकन बनकर एकदम तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।